हेलो एंड welcome दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मेरे पास एक एलजी का मॉनिटर आया है रिपेयरिंग के लिए, जिसके अंदर डेड प्रॉब्लम है, यानी कि इसके अंदर जब पावर दे रहा हूँ ये कोई भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है और इसके अंदर से हमें कोई भी एक्टिविटी नहीं देखने को मिल रहा है। तो इसको हम रिपेयर करेंगे आप लोगों के सामने ही। सबसे पहले तो मैं आपको इसके अंदर पावर दे के दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए पावर मैंने दिया और कोई भी रिस्पॉन्स हमें देखने को नहीं मिल रहा है, देख सकते हो। तो इसको रिपेयर करने के लिए सबसे पहले इसको हमें खोलना होगा और खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। और जैसे कि मैं आप लोगों को हर एक वीडियो के अंदर बताता हूँ कि अगर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के अंदर आपको डेड प्रॉब्लम मिले तो 90% चांसेस रहता है कि उसके जो पावर सप्लाई है उस पावर सप्लाई के अंदर ख़राब हो। तो चलिए हम इसका जो पावर सप्लाई सेक्शन है सबसे पहले हम उसी को ही चेक करेंगे। तो दोस्तों हमने इस मॉनिटर के अंदर से जो पावर सप्लाई था वो हमने बाहर निकाल लिया हूँ और आप बारी आते हैं इसको टेस्टिंग करना। टेस्टिंग करने से पहले आपको कुछ चीज़ें चेक करने होंगे, जैसे कि हो गया इस, इस तरीके का पावर सप्लाई के अंदर सबसे ज़्यादा जो ख़राब होती है ये हमारा सेकेंडरी सेक्शन का ये जो डायोड है ये सबसे ज़्यादा ख़राब होती है। उसके साथ साथ हमारा कैपेसिटर्स वगैरह ख़राब होती है। तो सबसे पहले हमें चेक कर लेना है कि कौन सा चीज़ ख़राब हुआ है, उसके बाद हम इसका जो आगे की प्रोसेस है वो हम फॉलो करेंगे। तो मल्टीमीटर को हमने कंटिन्यूटी पे सेट कर दिया हूँ और अब मैं इसको टेस्ट करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो हमें फ्यूज को चेक करना होगा। तो चलिए मैं फ्यूज को चेक करता हूँ। हमारा फ्यूज ओके है और अब हमारा जो सेकेंडरी सेक्शन का ये जो डायोड है इस डायोड को चेक करेंगे। ये डायोड हमारा सही है। उसके बाद यहाँ पे एक डायोड लगा हुआ है। तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हो हमारा ये जो डायोड है ये डायोड शॉर्ट दिखा रहा है। तो हम इस डायोड को बाहर निकालेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो हमने दोनों साइड से चेक किया तो इसको बीप साउंड मिल रहा है। और मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि इस तरह का पावर सप्लाई के अंदर सबसे ज़्यादा जो ख़राब होती है वो यही डायोड ख़राब होती है। तो हम इसको बाहर निकालेंगे और उसके बाद देखेंगे कि इसके अंदर और कुछ शॉर्ट तो नहीं हुआ है।
तो जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो, ये जो हमारा डायोड है ये ख़राब निकला है, जिसका नंबर है S B five two zero zero. तो इस जगह पे हमको इसका इक्विवेलेंट डायोड जो है लगाना पड़ेगा। एक बार मैं इसको चेक करके दिखा देता हूँ इसके अंदर से बीप साउंड देखने को मिल रहा है कि नहीं, ताकि आपको पता चले कि वाकई में यही ख़राब हुआ है, ना कि अन्य जो कंपोनेंट्स है वो ख़राब हुआ है। जैसे कि देख सकते हो इसके अंदर से बीप साउंड सुनाई दे रहा है दोनों साइड से। तो हम इसका इक्विवेलेंट जो है डायोड इसके अंदर लगाएंगे। अगर आप जानना चाहते हो कि इसका इक्विवेलेंट डायोड क्या है, तो मैं अपनी वेबसाइट पर सारे के सारे इक्विवेलेंट डायोड के नंबर के बारे में मैंने लिख के रखा हूँ। आपको विजिट करना पड़ेगा W W W dot Deep electronics lab dot com, वहाँ पे जाके विजिट कीजिए, आपको पता चल जाएगा इसका इक्विवेलेंट डायोड कौन सा है। दोस्तों अब मैं इस ख़राब डायोड के जगह पे जो मैं नया डायोड लगाने जा रहा हूँ, इसका नंबर है S R three six zero, इसका नंबर है। तो इस नया डायोड को हम लगाएंगे जहाँ पे ये वाला डायोड लगा हुआ था। तो हमने डायोड को सही सलामत सोल्डर कर दिया हूँ और बाकी जो लेग्स बचा हुआ है इसको मैं छोटा कर दूंगा काट के। और अब बारी आते हैं इसको टेस्ट करना। तो चलिए अब मैं इसको टेस्ट करके देखता हूँ कि ये ऑन होता है कि नहीं। तो हमने इसके अंदर जो है पावर सप्लाई दे दिया हूँ और अब मैं इसका जो वोल्टेज है वो हम चेक करके देखेंगे, वो भी डीसी वोल्टेज हम चेक करके देखेंगे। तो आप लोगों को अगर वोल्टेज सही से नहीं दिखाई दे रहा है तो मैं एक बार आपको नज़दीकी से दिखाई देता हूँ कि हमारे जो वोल्टेज है आपको सही सलामत दिख रहा है कि नहीं। आप डिस्प्ले के अंदर देख सकते हो मल्टीमीटर के। एक बार फिर से मैं आपको मेज़र करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए 5.19 वोल्ट, यानी कि यहाँ पे हमें 5 वोल्ट मिलना चाहिए, वो बिल्कुल बराबर हमें मिल रहा है। और अब हमें क्या करना है, इसको हम इंस्टॉल करेंगे, असेंबल करेंगे, उसके बाद आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों हमने इसको असेंबल कर दिया हूँ और अब मैं इसको आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। इसको लगाने से पहले, यानी कि इसका जो कवर है उसको चढ़ाने से पहले एक बार टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो ये जो हमारा केबल है, मैं इसको यहाँ पे देखिए एक्सटेंशन बोर्ड है, मैं एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर इसको लगाता हूँ।
और लगाते ही आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा ग्रीन एलईडी जल गया है और डिस्प्ले पे देख सकते हो एलजी लिखा आ गया है, आपको दिखाई दे रहा होगा एलजी लिखा आ गया है, यानी कि हमारा जो मॉनिटर है वो बिल्कुल सही हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हो सिग्नल मतलब वेरीफाई सिग्नल के लिए कह रहा है। तो मैं अब इसको अपने कवर के अंदर डाल देता हूँ, उसके बाद आपको फाइनल टेस्ट करके दिखाता हूँ। दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि किस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको रिपेयर कर चुका हूँ। अगर आपको इस वीडियो देखने के बाद कुछ भी सीखने को मिला है, जान जानने को मिला है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को, ताकि बाकी जो सारे लोग हैं उनको भी पता चले। और अगर आप इस प्रकार के और भी वीडियोस आगे आने वालों दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। इस तरीके का और भी वीडियो आपको देखते मिलते रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you all the best.